आज की इस वीडियो में हम लेकर आए हैं एक इक्विपमेंट जो कि अगर आप यूज़ करेंगे तो आपको कभी भी वाईफाई का डिस्कनेक्शन नहीं मिलेगा। उसकी हम अनबॉक्सिंग करेंगे, उसका एक फर्स्ट इंप्रेशन एंड रिव्यू देंगे। देखते रहिए। नमस्कार, मेरा नाम है आशीष और आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ Cuzor का ये एक मिनी UPS. ये आप अपने वाईफाई से कनेक्ट कर सकते हैं और आपको अनइंटरप्टेड वाईफाई सप्लाई मिलेगी, यानी कि आपका वाईफाई कभी बंद नहीं होगा, आपको अनइंटरप्टेड वाईफाई मिलेगा। इलेक्ट्रिसिटी अगर चली भी जाए तो भी ये UPS अपना काम करेगा और कंटिन्यूस वाईफाई की कवरेज देगा। इसे अभी हम ओपन कर लेते हैं। सबसे पहले हम ये बॉक्स देख लेते हैं। देखिए, Cuzor इसका ब्रांड है, मिनी UPS है ये, 12 वोल्ट 2 एम्पियर इसकी रेटिंग है। Eighteen point, eighteen point twelve volt, twelve volt two ampere इसकी रेटिंग है। 18.5 वाट आवर इसकी कैपेसिटी है, battery capacity, and 3 to 5 hours का ये backup देता है, डिपेंडिंग अपॉन कि करंट आप कितना दे रहे हैं इससे अपने router को। ये इसकी कुछ और स्पेक्स हैं, देखिए ये भी दिखा देता हूँ मैं सारा साइड से। इसको अब हम ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के लिए हमें इसको ये यहाँ से इसका ये ब्रेक कर देते हैं कि जो सील है ये लाइक this. ये इसमें मेन UPS है, मिनी UPS. ये इसमें इंस्ट्रक्शन मैनुअल है और ये इसमें केबल्स हैं अपने Wifi router को कनेक्ट करने के लिए। एक टाइप इसमें ये है, एक इसमें ये है और एक इसमें ये है। ये देखिए, ये तीन इसमें केबल आते हैं जो कि UPS से कनेक्ट होके आपके router में जाएंगे, यानी कि आपके router की जो केबल है वो हट जाएगी और अब ये आपको कनेक्ट करेगा अपने router से। तो ये है UPS. ये देखिए काफ़ी कॉम्पैक्ट है, इतना बड़ा है ये। ये इसमें इन है, यानी कि करंट इधर आएगा और ये यहाँ से ये आउटपुट करेगा आपके router में। ये I think इसमें एक ऑन एंड ऑफ ये बटन होना चाहिए, ओ एन आई है I think, या this is O N I. I think ये आउटपुट एंड इनपुट होना चाहिए। We will see about it. Basically इसमें यहाँ पर आप जो आपके router के साथ जो एसी अडेप्टर आया है उसका इनपुट इधर जाएगा और यहाँ से ये आउटपुट जाएगा, जो कि इसके साथ केबल आए हैं वो यहाँ कनेक्ट होके आपके router में जाएंगे। इस तरीके से कनेक्शन पूरा होगा।
और उसके बाद ये आपको अनइंटरप्टेड पावर सप्लाई देगा बेसिकली आपके वाईफाई को। इसे हम सेट करेंगे, अपने वाईफाई में कनेक्ट करेंगे, इसे यूज़ करेंगे। I am pretty sure कि ये एक अच्छा backup देगा। तो ये है पार्ट बी। मैंने Cuzor का जो मिनी UPS है उसे अपने वाईफाई के router से कनेक्ट किया। तो Cuzor का जो मिनी UPS है वो इंस्टेंटली स्विच नहीं कर रहा था इलेक्ट्रिसिटी के जाने पर, तो Wifi router मेरा रिबूट कर रहा था, यानी कि जो Cuzor के मिनी UPS का पर्पस था वो डिफीट हो गया। तो मैंने Cuzor का मिनी UPS वापस कर दिया और एक और अमेज़ॉन से मैंने मिनी UPS ऑर्डर किया, वो है Intellizon का मिनी UPS. मैं उसको भी दिखा देता हूँ आपको। ये बॉक्स इसमें ये आया है। तो ये है Intellizon का micro UPS. It's not even mini, it's micro, that is what it says. ये इसका बॉक्स है, ये इसका बॉक्स है, मेड इन इंडिया। पैकेजिंग बहुत अच्छी है इसकी। हम पैकेजिंग को खोल लेते हैं। UPS को अब हम इस बॉक्स में से निकाल लेते हैं। ये इसमें इसके बारे में दिया गया है, मैं दिखा देता हूँ आपको। ये देखिए, ये वारंटी कार्ड है, ये इंस्टॉलेशन मैनुअल है और ये UPS है। काफ़ी बड़ा है ये, ये देखिए मेरे हाथ के साइज़ के हिसाब से। और ये थोड़ा सा गंदा भी लग रहा है मेरे को यहाँ पर, बट इट्स ओके। और साथ में इसके आए हैं ये तीन केबल। तो ये जो Intellizon का तो ये जो Intellizon का UPS है, माइक्रो UPS है, ये 12 वोल्ट का है, यानी कि 12 वोल्ट के जितने भी Wifi राउटर्स होंगे, देर इज़ ए चांस कि काफ़ी सारे इससे चल जाएंगे, क्योंकि इसके साथ जो तीन ये वायर्स प्रोवाइड करी गई हैं वो कनेक्ट हो जाती हैं और उससे आप वाईफाई को कनेक्ट कर सकते हैं इस UPS से। इसका जो आउटपुट है वो भी 12 वोल्ट 2 एम्पियर है, तो यानी कि 2 एम्पियर तक के 12 वोल्ट के सारे के सारे Wifi राउटर्स को ये पावर कर देगा। Cuzor वाले UPS में एक स्विच था ऑन ऑफ का, इसमें कुछ नहीं है ऐसा। इसमें यहाँ पर एलईडीज़ हैं, एक चार्जिंग की एलईडी है और एक जो एलईडी है जब ये पावर देगा आपके वायरलेस को जब लाइट नहीं आ रही होगी, और एक इसमें इन और एक आउट का ये पोर्ट्स हैं, यानी कि इन यानी कि जो आपका पावर अडेप्टर है वाईफाई में जो लगा हुआ है अभी, वो इसके इन में आ जाएगा और यहाँ आउट से आप अपने Wifi router को कनेक्ट करेंगे through the cables, provided cables. तो इस तरीके से ये काम करेगा।
मैट फिनिश में है, क्वालिटी ऑफ द प्रोडक्ट ठीक है। Cuzor की मुझे बिल्ड क्वालिटी थोड़ी बेटर लगी थी, कॉम्पैक्ट भी था इससे, बट वो काम नहीं कर रहा था तो नो पॉइंट उसके बारे में और कुछ बात करने की। मैं इसे कनेक्ट करूंगा अपने Wifi router से और देखेंगे कि ये काम कर रहा है नहीं कर रहा है। अच्छा, इसमें एक चीज़ और है कि इसमें यहाँ पर हैंग करने के लिए एक सॉकेट भी है, यानी कि इसमें आप नेल या कोई भी कील इस तरीके से आप कनेक्ट करके डाल के ऐसे इसे हैंग कर सकते हैं। That is good thing about it. इसमें कुछ आवाज़ आ रही है, देखिए, I don't know what it is but it's okay. तो ये है Intellizon का UPS. इसे कनेक्ट करने के बाद मैं इसके बारे में आपको और बताऊंगा। मैंने अपना Intellizon वाला जो UPS है उससे अपने Wifi router को कनेक्ट कर दिया है और ये परफेक्टली काम कर रहा है, तो उसको मेरा थम्स अप है। और Cuzor का जो UPS था वो मैंने रिटर्न कर दिया था, जैसे कि मैंने पहले बताया, तो उसको मेरा अभी थम्स डाउन है। बिल्ड क्वालिटी जो प्लास्टिक थी उसकी जो लुक्स थी वो बेटर थी Intellizon से, बट अभी जो वर्किंग है वो Intellizon की सही है क्योंकि वो काम कर रहा है। I am not sure कि उसका backup कितना है Intellizon का, वो मेरे को या तो टेस्ट करना पड़ेगा, बट उसके बॉक्स पे लिखा है फोर आवर्स। फोर आवर्स काफ़ी होता है। I do not really need that. मेरी सोसाइटी में जो लाइट जाती है वो मैक्स टू मैक्स दो या तीन मिनट के लिए जाती है। I think once in a while कभी हो गया, थोड़ी लंबी चली गई, अदरवाइज़ मेरा backup जो है बहुत जल्दी आ जाता है। तो मेरे को उस टाइम के लिए तो कभी कोई प्रॉब्लम होने वाली नहीं है। इसमें जो है 25 वाट आवर की बैटरी है Intellizon के UPS में, जो कि ट्रांसलेट होती है 2200 mAh। तो बैटरी साइज़ भी ओके है। Let's see backup कितना होगा। Maybe one day I can try to time it. पर अभी मेरा एक पर्पस सॉल्व हो रहा है जो कि है backup, तो उसमें ये काम पूरे सही तरीके से कर रहा है, तो मेरा थम्स अप है। अगर मैं Cuzor और Intellizon का कंपैरिजन करूं तो currently I am up for Intellizon because it is working. अगर आपको ये प्रोडक्ट्स मंगाने हैं तो इनका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दूंगा, वहाँ जाके आप इनका लेटेस्ट प्राइस चेक कर सकते हैं और ऑर्डर भी कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन पर क्लिक करिए और शेयर करिए। जितना आप लाइक करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे, शेयर करेंगे, कमेंट करेंगे, उतनी ही सहायता होती है हमें इस चैनल को ग्रो करने में। देखने के लिए धन्यवाद।